दोस्तों मशकार आप देख रहे हैं मैं बिजनस ट्रेनर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सेफशॉप के वेहराउस का टूर करने वाले हैं जिसमें हम देखने वाले हैं कि सेफशॉप का प्रोड़क आपके घर में सेफशॉप की तरफ से किस प्रकार से पहुचता है और कहते हैं कि सेप शॉप कंपणी है या नई है तो उन सभी लोगों को इस विडियों को दिखाना है और वेहराउस का पूरा टूर करने के लिए हमारे साथ में आप एंट तक बने रही है यह सेप शॉप का नई है वेहराउस है जो की कापसेरा निपिल ने मिस्ती थे अब सेप शॉप के सारे प्रोड़क्स यही से आपके करने पहुचेंगे सबसे बहला प्रोसेस है प्रोड़क्स रिसीविंग का जो भी कमपनिया सेप शॉप के साथ में टाय अप है वो सभी कमपनियों की प्रोड़क्स रिसीव करता है और अपने वेहराउस में रखता है प्रोड़क्स रिसीव हने के बाद में उन प्रोड़क्स को अलग-अलग कैटेगरी हिसाब से डिवाइट किया जाता है और इंद रैक्स में रखा जाता है यह रैक्स की उपर आप कुछ कोडिंग दिख रहे होंगे कि कोडिंग प्रोड़क्प को नोट करती है और उसी की हिसाब से हर रैक में अलग-अलग प्रकार से प्रोड़क कर रखे जाते हैं तो हम देखते हैं कि इस रैक में वीनल के सूट्रैंस रखे हैं हुआ हुआ है जब च्क कaking ब्लांकेट रखी गए हैँ यह देखिन सेफ शौप का नया लॉंच हुआ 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 है जिस रेक में भासा के ब्लांकेट स रखे है से प्राइडर के बैक रखे है सारे प्रोडुक्स एक-इक र्ला है यह एलो और एक प्रोडुक्ट है जिए शे और अलग अलग प्रकार से जो हेल्थ रिलिटेड प्रोड़क है वो रखे गये हैं यह देखिए हमारा यह प्रोटीन अलग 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 प्रोड़क अलग अलग रैक में अलग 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 पोडिंग के हिसाब से रखे जाते हैं और इसी प्रकार से सारे product पुरे फियर राउस के अंदर डिवाइड ओ चुके हैं और अलग-अलग category के हिसाज़ाब से अलग-अलग जवाण पर रके जाते है अब बात आती है आपके घर बे product इस प्रकार से पहुंचता है किस प्रकार से पाकिंग हो जब orders आती है तो वहाँ पे आपके invoice निकलते है और invoice यहाँ पे आ जाते है इतने बड़ी back end team safe shop की आपके लिए यहाँ पे काम कर रही है आप देख सकते है प्रोड़क का order आने के बाद में रहक से प्रोड़क निकलता है और आपके लिए packing की तरफ पढ़ता है उसके बाद में एक पैनल पे सबी लोग प्रोड़क को पैक कर रहे होते है जिस हिसाब से order साती है जिस हिसाब से customer की requirement रहती है और safe shop के packaging के साथ सारे प्रोड़क्स यहाँ पे पैक किये जाते है safe shop का branded packaging material लगने के बाद में सबी प्रोड़क्स को invoice चड़ाया जाता है जो सबसे important है और यहाँ से वो प्रोड़क्स निकलते है आपके घर में पहुशनी के लिए सारे प्रोड़क्स पैक होने के बाद में वो अलग अलग deliveries कंपणियों को forward के जाते हैं और यह सारा काम safe shop यही से operate करती है और आपके लिए सेकड़ों लोग आपके पीचे काम करते हैं ताकि आपका प्रोड़क आपके घर में सही समय पे जल से जल पहुचाया जाए उमीदे दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करें अपने टीम के साथ में इस वीडियो को शेयर करिए चैनल पर नहींगते चैनल को सब्सक्राइब करिए धन्यवाद चलिए मिलते किसे नए वीडियो में जैहिन